Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum here. इस वीडियो में हम haematopoitic Stem Cells के बारे में पढ़ेंगे और इस पूरे लेक्चर के अंदर हम ये सारे पॉइंट्स कवर करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि haematopoitic Stem Cells होती क्या है, haematopoisis क्या होता है, location of haematopoietic stem cell क्या है, यानी हमारी बॉडी में ये जो haematopoitic Stem Cells है वो कहाँ प्रेजेंट होती है और इसके यूजेस क्या हैं। ठीक है, haematopoitic Stem Cells जो हैं इनके यूजेस क्या हैं, कहाँ इनका यूज होता है, क्या इनका फंक्शन होता है। ठीक है, सो अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे Telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं। Science Workshop के नाम से आपको Telegram चैनल मिल जाएगा और इसका जो लिंक है Telegram चैनल का वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप चाहो तो मुझे Twitter पे भी फॉलो कर सकते हो, Twitter का जो लिंक है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि भाई haematopoitic Stem Cells है क्या। सो, जो haematopoitic Stem Cells है वो एक टाइप की स्टेम सेल्स ही होती है जो कि ब्लड सेल का फॉर्मेशन करती है। डिफरेंट टाइप की ब्लड सेल्स प्रेजेंट होती है हमारी बॉडी में, जैसे कि आरबीसी हो गया, डब्ल्यूबीसी हो गया, प्लेटलेट्स हो गया। ठीक है, हमारे जो ब्लड है उसके अंदर डिफरेंट टाइप की सेल्स प्रेजेंट होती है और इन ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन कौन करेगी, haematopoitic Stem Cells करेगी। ठीक है, यहाँ पे हम एक नाम देख रहे हैं भाई स्टेम सेल। स्टेम सेल क्या है? स्टेम सेल हमारी बॉडी में पाई जाने वाली कुछ स्पेसिफिक टाइप की सेल होती हैं जो कि बहुत सारी अदर सेल का फॉर्मेशन कर सकती हैं और ये भी बहुत सारे टाइप की होती है, जैसे कि टोटीपोटेंट हो गया, जैसे कि प्लूरीपोटेंट हो गया, मल्टीपोटेंट हो गया एंड यूनिपोटेंट हो गया। ठीक है, और अगर टोटीपोटेंट की बात करें तो एग्जाम्पल के तौर पे हम देखते हैं, टोटीपोटेंट की अगर बात करें तो होता है जायगोट। इस टाइप की जो सेल होती है वो क्या करती है, एक पूरे ऑर्गेनिज्म को बना सकती है। जैसे कि एक सिंगल सेल जायगोट से हमारा पूरा जो बेबी है उस वो पूरा उसका डेवलपमेंट हो जाता है एक सिंगल सेल जायगोट से। तो जायगोट यहाँ पे कैसी सेल है, टोटीपोटेंट स्टेम सेल है। अगर हम हमारे haematopoitic Stem Cells की बात करें तो ये किस टाइप की स्टेम सेल हुई, ये मल्टीपोटेंट स्टेम सेल होती है क्योंकि ये डिफरेंट टाइप की ब्लड सेल को बना सकती है। ठीक है, ये जो ब्लड सेल के फॉर्मेशन की जो प्रोसेस है haematopoitic Stem Cells के द्वारा, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं haematopoisis. ठीक है, हीमो वर्ड ही हम किसके लिए यूज कर रहे हैं भाई, ब्लड के लिए यूज कर रहे हैं और पोइसिस का मतलब यहाँ पे होता है फॉर्मेशन करना। ठीक है, तो जो ब्लड सेल का फॉर्मेशन होने का प्रोसेस है उसको हम क्या बोलेंगे, हिमे haematopoisis. ओके, जैसे हम हीमोग्लोबिन पढ़ते हैं ना, तो उसमें हीमो वर्ड आ रहा है, तो हीमो हीमोग्लोबिन कहाँ होता है? ब्लड के अंदर ही होता है, ब्लड के आरबीसी के अंदर होता है। तो इस तरह से आप हीमो को याद रखो कि वो ब्लड से ही रिलेट करेगा जब हम हीमो वर्ड पढ़ते हैं तो, ठीक है। ये जो haematopoitic Stem Cell होती है ये कहाँ प्रेजेंट होती है? ये ब्लड के अंदर प्रेजेंट होती है और बोन मैरो के अंदर प्रेजेंट होती है। So haematopoietic stem cell are capable of forming mature blood cells. So जो haematopoitic Stem Cell हैं वो मैच्योर ब्लड सेल का फॉर्मेशन करने के लिए कैपेबल होती हैं, सच एज जैसे कि आरबीसी हो गया, जिसको हम रेड ब्लड सेल बोल सकते हैं। और ये काम क्या करती है, ये जो सेल है वो ऑक्सीजन को कैरी करने का काम करती है, ठीक है। रेड ब्लड सेल के अंदर हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है और वही हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन के साथ में जुड़ता है और उसको कैरी करता है पूरे बॉडी के अंदर। सेकेंड टाइप की कौन सी सेल होगी? प्लेटलेट्स होगी। अब प्लेट प्लेटलेट्स क्या करती है, ये जो ब्लड ब्लीडिंग हो रही है उसको स्टॉप करने का, का काम करती है, ठीक है। सॉरी, जो प्लेटलेट्स है वो क्या करेगी, जो ब्लीडिंग हो रही है उसको स्टॉप करने का काम करती है। इसके अलावा जो डब्ल्यूबीसी है यानी वाइट ब्लड सेल्स है उनका फॉर्मेशन करेगी haematopoitic Stem Cells. और ये जो डब्ल्यूबीसी है वो इन्फेक्शन से लड़ने में हमारी मदद करती है, या फिर हम बोल सकते हैं डिफरेंट डिजीज से, बीमारियों से लड़ने में कौन हमारी बॉडी की मदद करता है भाई? डब्ल्यूबीसी, वाइट ब्लड सेल्स, ठीक है। तो ये तीन टाइप की सेल्स मेनली ब्लड के अंदर प्रेजेंट होती है। Okay, so haematopoietic stem cell जो है वो ब्लड सेल का फॉर्मेशन करती हैं और ये फॉर्मेशन करने की प्रोसेस है उसको हिमेटोपोइसिस बोलते हैं। और ये हमारे ब्लड के अंदर और बोन मैरो के अंदर पाई जाती है। कौन कौन सी सेल का फॉर्मेशन करेगी? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, ठीक है। I hope समझ में आ गया होगा। सो, जो haematopoitic Stem Cell है गाइज, उसके अंदर पोटेंशियल होता है कि ये मल्टीपोटेंसी भी रखती हैं और सेल्फ रिन्यूअल भी होती हैं। मल्टीपोटेंसी का तो हमें पता चल गया भाई। मल्टीपोटेंसी मतलब कि ये ब्लड के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सेल का फॉर्मेशन कर रही हैं, जैसे कि आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सेल्स का फॉर्मेशन कर रही है, उसको हम बोल रहे हैं multipotency. Okay, so haematopoietic stem cell में कैसा पोटेंशियल होता है? मल्टीपोटेंसी। और सेल्फ रिन्यूअल का मतलब क्या हुआ यहाँ पे कि ये जो haematopoitic Stem Cell है ये अपने ही जैसी डोटर सेल और बना लेगी, ठीक है।
सो यहाँ पे सेम है कि जो मल्टीपोटेंसी है इसका मतलब ये हुआ ability to differentiate into all functional blood cells. इनमें एबिलिटी है कि ये ऑल फंक्शनल ब्लड सेल के अंदर डिफ्रेंशिएट हो सके, उनको बना सके, ठीक है। सेकंड क्या है, सेल्फ रिन्यूअल, यानी इनमें एबिलिटी है कि ये identical, identical daughter, haematopoietic stem cell में डिफ्रेंशिएट हो सकती हैं। Identical daughter haematopoietic stem cell का मतलब क्या हुआ, ये जैसी haematopoitic Stem Cells है ऐसी ही haematopoitic Stem Cells वापस से आगे बना सकती हैं डॉटर सेल। मल्टीपोटेंसी में क्या हुआ, ये डिफ्रेंशिएट हो जाती हैं किसके अंदर, कि भाई ये haematopoitic Stem Cells है, अब ये आगे डिफ्रेंशिएट हो गई कि ये आगे जिस सेल में डिफ्रेंशिएट हुई है वो सेल सिर्फ आरबीसी की सेल बनाएगी, ठीक है, नेक्स्ट डब्ल्यूबीसी की ही सेल बनाएगी, इस तरह से, ठीक है। तो इसमें मल्टीपोटेंसी और सेल्फ रिन्यूअल दोनों की एबिलिटी होती है। ओके, आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे जो ब्लड सेल, स्टेम सेल हम किसको बोल रहे हैं, haematopoitic Stem Cells को ही बोल रहे हैं। और ये दो टाइप के अंदर डिवाइड होती है, एक तो माइलोइड, माइलोइड स्टेम सेल बनाएगी और दूसरी लिम्फोइड स्टेम सेल बनाएगी ये, ठीक है। जो haematopoitic Stem Cells है उनको हम ब्लड स्टेम सेल भी बोल सकते हैं। ये माइलोइड स्टेम सेल भी बनाती हैं और लिम्फोइड स्टेम सेल बनाती हैं। देन आगे जाके जो माइलोइड स्टेम सेल है वो, वो क्या बनाएगी, आरबीसी बनाएगी, प्लेटलेट्स बनाएगी और माइलोब्लास्ट बनाएगी। यहाँ पे जो ये जो माइलोब्लास्ट बनी है ये आगे जाके डब्ल्यूबीसी का फॉर्मेशन करेगी। ओके, देन यहाँ पे जो लिम्फोइड स्टेम सेल है वो आगे जाके लिम्फोब्लास्ट बना लेगी और लिम्फोब्लास्ट जो है वो आगे जाके डब्ल्यूबीसी का फॉर्मेशन करेगी। तो इस तरह से जो माइलोइड स्टेम सेल है और लिम्फोइड स्टेम सेल है दोनों ही डब्ल्यूबीसी भी बना रही हैं। ओके, सो आप यहाँ देख सकते हैं थोड़ा सा इसको डिटेल में रखा गया है कि यहाँ पे है माइलोइड स्टेम सेल, यहाँ है लिम्फोइड स्टेम सेल। देन जो माइलोइड स्टेम सेल है वो इरिथ्रोसाइट, जिसको हम आरबीसी भी बोलते हैं, माइलोब्लास्ट और प्लेटलेट्स बना रही है। और ये आगे जाके इसी के टाइप है, आगे जाके इरिथ्रोसाइट और प्लेटलेट्स और डब्ल्यूबीसी के आगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप बनाती है, जैसे कि बेसोफिल हो गया, न्यूट्रोफिल हो गया, इओसिनोफिल हो गया, मोनोसाइट हो गया। ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सेल बनाती है आगे जाके। Then lymphoid stem cell lymphoblast बनाती है। देन टी लिम्फोसाइट यानी टी सेल बनाएगी, बी लिम्फोसाइट यानी बी सेल बनाएगी और नेचुरल किलर सेल बनती है लिम्फोइड स्टेम सेल से, ठीक है। तो आई होप समझ में आ गया होगा कि कौन सी सेल कहाँ कहाँ से कौन से स्टेम सेल से बन रही है, आगे डिफ्रेंशिएट हो रही है।
सो, अभी जो हमने चार्ट में देखा था वही यहाँ पे मैंने नोट्स की फॉर्म में एक्सप्लेन कर रखा है कि haematopoitic Stem Cell जो है rise to different type of blood cell in line called myeloid and lymphoid, यानी डिफरेंट टाइप की ब्लड सेल बना रही हैं। किस आ, किसके अंदर? माइलोइड स्टेम सेल बनाएगी, फिर लिम्फोइड बनाएगी उसके थ्रू। सो यहाँ पे जो माइलोइड स्टेम सेल है उसके अंदर इंक्लूड होता है monocyte, macrophages, neutrophils, basophils, eosinophils, erythrocyte, megakaryocytes और प्लेटलेट्स। ये सब किससे बन रही है? माइलो माइलोइड सेल से बन रही है। नेक्स्ट है लिम्फोइड सेल से क्या क्या बनेगी? Lymphoid cells include T cell, B cell, natural killer cell, innate lymphoid cell. ये सारी की सारी सेल्स किससे बन रही है? लिम्फोइड सेल से बन रही है, ठीक है। इनकी हमारी बॉडी के अंदर लोकेशन क्या है, कहाँ प्रेजेंट होती है haematopoitic Stem Cell, ठीक है, ये देखते हैं। जो haematopoitic Stem Cell है वो बोन मैरो के अंदर पाई जाती है एडल्ट में, और बोन मैरो में भी स्पेशली पेल्विस, फीमर और स्टर्नम जो बोन होती है उनके अंदर आ, हमें मैक्सिमम देखने को मिलती है, ठीक है। They are also found umbilical cord blood and small numbers, बहुत कम नंबर में अम्बिलिकल कॉर्ड ब्लड के अंदर में भी ये प्रेजेंट होती है और पेरिफेरल ब्लड जो है वहाँ भी ये प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है भाई इसका यूज कहाँ पे होता है। जो haematopoitic Stem Cell है ये तो हमें पता है कि भाई इनका फंक्शन क्या है। इनका फंक्शन तो ये है कि भाई ब्लड सेल का फॉर्मेशन करेगी, जैसे कि आरबीसी हो गया, डब्ल्यूबीसी हो गया, प्लेटलेट्स हो गया, इन सारी सेल्स का फॉर्मेशन करेगी haematopoitic Stem Cell. लेकिन फिर भी हम इनका यूज कहाँ कर सकते हैं? हम इनका यूज एलोजेनिक और ऑटोलोगस स्टेम सेल ट्रांसप्लांटेशन में कर सकते हैं। एलोजेनिक और autologous stem cell transplantation last video में मैंने बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन पढ़ाया था, ठीक है। वहां से मैं यहाँ पे ये दो टाइप पढ़ाए थे मैंने बोन मैरो के अंदर, बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन के अंदर एलोजेनिक और ऑटोलोगस, तो आप वो थोड़ा सा डिटेल में वहां देख सकते हैं, ठीक है। तो क्या होगा कि इसके जो ट्रीटमेंट में हम काम में ले सकते हैं, जैसे कि ब्लड और बोन कैंसर हो गया। ब्लड कैंसर को हम क्या बोलते हैं? ल्यूकेमिया बोलते हैं, एंड माइलोमा, ठीक है। तो इस तरह से ये डिफरेंट डिजीज होती है, इनको ट्रीट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, haematopoitic Stem Cell का ट्रांसप्लांटेशन करा सकते हैं, जो कि एलोजेनिक भी हो सकता है और ऑटोलोगस भी हो सकता है। एलोजेनिक का मतलब ये हुआ कि हम किसी दूसरे पर्सन से क्या करेंगे, सेल्स को रिमूव करेंगे और पेशेंट की बॉडी में ट्रांसफ़र कर देंगे। ऑटोलोगस का मतलब ये होता है कि हम उसी पर्सन की बॉडी से सेल्स को रिमूव करेंगे और बॉडी के आ, किसी और पार्ट में जहाँ पे डैमेज सेल है वहाँ पे उनको ट्रांसप्लांट कर देंगे। तो इस तरह से एलोजेनिक और ऑटोलोगस ट्रांसप्लांटेशन होता है सेल्स का। सो I hope समझ में आ गया होगा कि कहाँ पे हम haematopoitic Stem Cell का यूज करते हैं।
इसके अलावा here H S C are used for cell replacement therapy, taking H S S C, sorry ये डबल एच एस एस सी आ रहा है, वैसे एच एस सी यानी haematopoietic stem cell directly from an H L A matched healthy donor, यानी एक टेस्ट होता है जिसको हम एच एल ए टेस्ट बोलते हैं, जिसमें हम ये देखते हैं कि हमारे जो पेशेंट की सेल हैं, ठीक है, और हमारे जो डोनर की सेल है, क्योंकि डोनर से हम सेल को लेंगे, रिमूव करेंगे, तो ये हमारे पेशेंट की सेल से भी मैच होने चाहिए। अगर मैच नहीं हुई तो इसका साइड इफेक्ट भी हमें देखने को मिलेगा और इनफैक्ट कुछ केसेस में uh, जो पेशेंट है उसकी जान भी जा सकती है और बाकी अदर साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इस वजह से हम ये एक टेस्ट करते हैं जिसमें हम ये देखते हैं कि भाई जो डोनर की सेल है वो हमारे पेशेंट की सेल से मैच कर रही है या नहीं कर रही, ठीक है। तो इस तरह से and giving them to a leukaemia patient. So leukaemia जो पेशेंट है यानी जिसको ब्लड कैंसर है, ल्यूकेमिया किसको बोलते हैं हम, ब्लड कैंसर को ही बोलते हैं। सो, जिस भी पर्सन को ल्यूकेमिया है उसके अंदर हम ये रिप्लेस कर देते हैं, डिजीज सेल जो है उनको तो रिमूव कर देंगे, ठीक है, और डोनर की सेल वहाँ पे रिप्लेस कर देंगे, जिससे जो ब्लड कैंसर की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। सो गाइज ये हमारा कंप्लीट हो गया टॉपिक, लेकिन फिर भी हम थोड़ा सा समराइज कर लेते हैं कि हमने पूरे वीडियो के अंदर पढ़ा क्या है, ठीक है। सो, हम क्या पढ़ रहे थे, haematopoietic stem cell, haematopoietic stem cells क्या होती है ये? Haematopoitic Stem Cells ऐसी सेल होती है जो कि डिफरेंट टाइप की ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन करती है, ठीक है। देन ये जो पूरी प्रोसेस होती है haematopoitic Stem Cells से ब्लड सेल्स के बनने की प्रोसेस है, उसको हम क्या बोलते हैं, हिमेटोपोइसिस बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, हिमेटोपोइसिस बोलते हैं। देन हमने क्या देखा, ये जो haematopoitic Stem Cells है, ब्लड सेल कौन कौन सी होगी, आरबीसी बना सकती हैं, डब्ल्यूबीसी भी बनाती हैं और प्लेटलेट्स बनाती हैं, ओके। देन जो haematopoitic Stem Cells है वो भाई प्रेजेंट कहाँ होती है, इनकी क्या लोकेशन है बॉडी के अंदर, तो ये हमारे बोन मेरो के अंदर भी प्रेजेंट हो सकती हैं, ओके, बोन मैरो के अंदर भी प्रेजेंट हो सकती हैं। पेन का कलर चेंज कर लेते हैं। और इसके अलावा ये हमारे पेरीफेरल ब्लड के अंदर भी प्रेजेंट हो सकती है, ओके, और ये अम्बिलिकल कॉर्ड ब्लड के अंदर भी प्रेजेंट हो सकती है।
Umbilical blood cord, cord blood, ठीक है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन है जहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि haematopoitic Stem Cells हमें यहीं पे मिलती हैं, बोन मैरो में, पेरिफेरल ब्लड के अंदर, अम्बिलिकल कॉर्ड ब्लड में। ओके, देन नेक्स्ट क्या आ गया, इसके यूजेस क्या है भाई, इसके यूजेस क्या है। इसको हम जो भी ब्लड कैंसर है उसको ठीक करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। और यूज़ कैसे करेंगे, या तो हम एलोजेनिक ट्रांसफ़र करेंगे, सेल्स का ट्रांसप्लांटेशन करेंगे, या फिर हम ऑटोजेनिक सेल्स का ट्रांसप्लांटेशन करेंगे, या फिर हम सेल को रिप्लेस करेंगे, ठीक है। सेल को रिप्लेस कैसे करते हैं, सेल रिप्लेसमेंट में इसका यूज़ कर सकते हैं हम। ओके, सेल रिप्लेसमेंट मतलब जो भी पेशेंट है, पेशेंट के अंदर क्या है, डैमेज सेल है जो कि डिसफंक्शनल हो गई है, डैमेज सेल है, उसको हम एक डोनर देखेंगे और डोनर की जो सेल है वो हमारे पेशेंट की सेल से मैच होने चाहिए, ना कि डिजीज सेल से, बल्कि इसकी जो हेल्दी सेल है उनसे तो मैच होने चाहिए। उसके लिए हम एक टेस्ट करते हैं और टेस्ट से पता चल जाता है कि पेशेंट की सेल डोनर की सेल से मैच हो रही है या नहीं। अगर मैच हो रही होती है तो हम डोनर की जो haematopoitic Stem Cells होती हैं उनको रिमूव करके पेशेंट की बॉडी के अंदर ट्रांसफ़र कर देते हैं डैमेज सेल के जगह पे, ठीक है। तो इस तरह से जो हमारा ब्लड कैंसर था या फिर कुछ इसी तरह की कुछ और डिजीज़ भी जैसे माइलोमा हो गया, उन सबको ठीक करने के लिए, ट्रीट करने के लिए भी हम इसका यूज़ करते हैं, ठीक है, haematopoitic Stem Cells का। तो ये इसके यूजेस थे। तो हमने देख लिया haematopoitic Stem Cells क्या है, haematopoisis क्या है, haematopoisis क्या है और इसकी लोकेशन क्या है हमारी बॉडी के अंदर और इसके यूजेस क्या हैं, ठीक है। आई होप गाइस सबको क्लियर रहे होंगे ये सारे पॉइंट्स। सो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लेना, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कर लेना, अगर नहीं लगा हो तो कोई बात नहीं, ठीक है। Thanks for watching this video, thank you so much guys.